नमस्का स्वागत है आपका आप देख रहे हैं प्राइम टीवी इंडिया और मैं कीर्ती भंडूला पश्य मंगाल में थम नहीं रहा राजनीतिक हट्याओं का सिलसिला एक सब्ताह में दस लोगों की निशन्स हट्या कर दी गए जिसको लेकर यहां की राजनीति हिंसक हो चुकी है भारती जन्ता पार्टी समय तमाम दलों ने ममतब एनरजी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है गौरत लब है कि विजय दश्मी के दिन मुर्शीदाबाद के जिया गंज में एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या के मामले में बढ़ते राजनीति विवाद इतना तेस हो गया कि प्रदेश में राजपती शासन लागू करने की गून जूटने लगी है बंगाल की राजनीति में एक बार फिर हिंसा गर कर गई है पिछले महीने जादवपुर विश्विद्याले में हुई घटना के बाद राजज में राजनीति हिंसक हो चुकी है लोग सबा चुनाओं को खत्म हुए चार महीने हो गए केंद्र में नई सरकार बनी और देश नई दिशा में आगे बल चला है लेकिन एक चीज नहीं बदी पश्चिम बंगाल में हिंसा और राजनीतिक हत्याओं का सिलसिला चुनाओं नतीजों के बाद भाष्पा की प्रचंट जी और त्रनमूर को हुए नुपसान के बाद तुझे से बंगाल हिंसा का गड़ बन गया आए दिन हिंसा चड़फ और हत्या थी खबरे आ रही है दुर्गा पूजा से बंगाल में एक बार फिट से राजनीतिक हत्याओं का सिलसिलाज शुरू हो गया है पिछले एक सप्ता के अंदर राज के विविन छेत्रों में दस लोगों की नर्शन्स रूफ से हत्या कर दी गई किसी को बोली मार दी गई तो किसी बर धारदार हत्याओं से प्रहार किया गया है जानकारी के अनुसार सबसे पहले वीर भूम जिला और उसके बाद मुर्शीदाबाद, नदिया, उत्तर 24 परगना और पूर मैदिनी पुर जिले में विदिन पार्टी के नेता और उनके कारकरताओं की हत्या कर दी गई मुर्शीदाबाद में एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या के मामले में बढ़ते राजनीतिक विवात फिर से शुरू हो गया है एक तरफ इस घटना को भार्टी जंता पार्टी ने एहम हत्यार पना लिया है बंगाल की राजनीति में ये कोई नई बात नहीं है मुर्शीदाबाद की घटना में एक सकारिय ध्यापक बंधू प्रगाशपाल उनकी पत्नी ब्यूटी और उनके बेटे की हत्या कर दी गए जिसको लेकार राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप शुरू हो चुके है ख़बर की जादर जानकारिक लिए हमारे साथ फोन लाइन पर जुर चुकी है हमारे समवादाता चन्दन दास जी चन्दन जी किस तरह के अपडेट इस पूरी ख़बर पर इस वक्त सामने आ रही है सबसे पड़े मुषदाबाद की एक घरना है बंगाल में इसले एक हफ्ते में जिस तरह से हत्यार का दोर शुरू हो चुका है दिर्भूम से लेकर चाई पुरों मेदिन पुरों या पस्ती में लेकर एक हत्या सामने आ रहा है जिसको लेकर बंगाल के रात्मिति एक गर्मा ही हो चुका है और इसमें चीज़े तो बात एक मुषदाबाद की जो घटना है इस घटना में रात्मितिक हात्यार सबसे ज़्यादा उठाने की पहुत है भाटपा जेधना मुषदा के बाद की जो रहे हुए उस काम्यादी के बाद मम्ता बैनारणी की जो छुटका सवless कुका था लेकि इसके बाद इसके बात क आत्यार तो भाटपा थून ह। भून रेरेख ही, सो कहीं ना-था-इस कुछ जो सबसे बड़े सिवरे सिवार के समय जो आष्टमी। उसकी छिल्पला शुरूआ था। मुझाने में बात करें तो बंदाल की बिर्भूम दिश्टिक में आष्टमी के दिन में ही अमी चक्रवर्भति की हथ्या करदी गई पुर्बान सहाथ को भी हत्या कर दी गई इसमें कि भात्पा के उगर आरफ पक्यारफ शुरू हो चुका है इतना ही में आप देखा जाए नदिया में भी उसकी हालोग ऐसे ही है कि नदिया में भी क्लेम की कार्यकर्टा क्यों से हो जाते हैं इसका नदिया में और एक जगा तो रामा घाब में वहां भी भात्पा की कार्यकर्टा का हत्या हो जाता है और इसी मुझ्जे को लेकर सबसे जादे जादे आपका जिया गंच का बना है जो मुष्टबाद में इसलिए कि वहां की चोर राध्मिती है अब संग्रेश की जो सामिस्तत अधिकर्जन चौदरी के अरिया है और इस चिल्चले बात तो देखा जाए तो ज्याद दंज में जो हत्या है और पीचर सबसे पहले बात है बहत्ता ये दावा करें कि आरसे से जुड़े हुए हो बह लेकिन उनके परिवार ये दावा कर रहे है कि ये राध्मिती साथ देख संपट नहीं था यह इसी तरह से मानद जा सकता है आप नहीं आतियों था जो आपने ही लोगों ने किसी तरह से उसको खुला के हत्या के गई गई और यह जानकारी चाप्डेट हम लोग के पास दिन प्रत्यारों पलग रहे हैं जो राजपती शहासन लागू करने की जो बात सामने उठका आ रही है इस पही क्या कुछ आपका कहना है? आपको शीज़े तर पर ये बार बतना चाहत है कि बंगाल की राज़िकी में आप जो राश्ट्रफभी साथन के मान भागपा इतले कर रहे हैं कि वहां की जो गानल व्योस्ता के लेकर वारा सवाल उचना शुरू हो चुका है। जो जानकारी मिला है तो जो जानकारी मिला है। जिसके कारण क्या हुआ है कि जो प्रतेक्स दर्शिये उन्होंके ने बता रहे हैं कि चिज़े से कुछ फून हुआता उसके राच से उनी के घर से एक बिना पहतने वह कुछ वहां से भाग गया तो इसका कुछ बैक के बात हुआ है। जो पड़े मिला था खुन से पूरे लगपर था उसके बात आरप यही सब साविश होने जा रहा है कि आके कर खुन किसने क्या और खुन के समय उस लेड़का वहां क्या कर रहा था। जो बात कुने का रहा है रहा है रहना हो सकते हैं। तो आप सभी ने से उना किस तरह से बाजपा को एक शुरुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया चंदन जी हमा ऐसा जोड़ने के लिए। तो आप सभी ने सुना किस तरह से बाजपा को एक मौका मिल चुका है। त्रिंड मूल के उपर जो ममजप एनरजी की पार्टी है उस पर निशाना साथने के लिए साथ ही बिलकुल बेशक सवालया निशान खड़े होने बंते हैं। कि एक हफते में दस मौते हो जाती हैं और उन मौतों के पीछे का कारण सद्ध नहीं हो पाता है। बाकी राजनी राश्पती शासन को लेकर वो लागू होता है या नहीं लेकिन बाजपा की लागाता प्रदर्शन सद्ध भाजपा का जारी है। इसी के साथ हम बाकी जो भी अपडेट होगी वो आप तक पहुचाते रहेंगे। दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए अब देखते रहें प्रांटीवी इंडिया।